धारा 370 को लेकर आरोप और प्रत्यारोपों का सिलसिला एक बार फिर से जोर पकड़ चुका है। इसी को लेकर ज्यादा बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद है प्रदेश अध्यक्ष प्रीतम सिंह सर। देखा जाए तो लगातार उम्मीद थी कि धारा 370 होने के बाद स्थिति बेहतर होगी, लेकिन राजनीतिक तौर पर अगर हम समझे तो आरोप और प्रत्यारोपों का सिलसिला चल रहा है। अभी हाल ही में शिवराज सिंह चौहान ने भी नेहरू को अपराधी की संज्ञा दी है।
देखिए, मैं बड़ा स्पष्ट करना चाहता हूँ, देश की आज़ादी के बाद ये देश जो है कई राजाओं के अधीन था और आज़ादी के बाद कश्मीर को जो है हिंदुस्तान का हिस्सा रखने के लिए जो समझौता हुआ उसी के तहत धारा 330 वहाँ पर इम्पोज की गई। और मैं आज कह सकता हूँ कि अगर कश्मीर आज देश का अभिन्न हिस्सा है तो उस समय जो तत्कालिक परिस्थितियाँ थी उन परिस्थितियों में पंडित जवाहरलाल नेहरू जी जो देश के प्रधानमंत्री थे, जो उन्होंने निर्णय लिया, उसी की वजह से आज कश्मीर हिंदुस्तान का अंग रहा। अब इस तरीके की बात कहना कि धारा 370 के लिए पंडित जवाहरलाल नेहरू जी या कांग्रेस की सरकार जो है जिम्मेदार रही, ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के जो नेता है उनका जो है जो मानसिक संतुलन है वो सही तरीके से काम नहीं कर पा रहा है।
लेकिन सर देखा जाए तो शिवराज सिंह चौहान का ये भी कहना है कि अगर युद्ध विराम सही समय पर किया होता, वक्त से पहले नहीं किया होता, तो शायद कश्मीर पूरा पाकिस्तान के हिस्से में आधा ना जाने के बजाय पूरा भारत के हिस्से में आता। और वहीं अगर 370 की बात की जाए तो दो विधान, दो प्रधान और दो निशान नहीं होते।
देखिए, मैंने कहा ना कि जो तात्कालिक परिस्थितियाँ थी, जिन परिस्थितियों में ये निर्णय लिया गया तो तभी जो है कश्मीर भारत का अंग रहा है। ये परिस्थितियाँ थी जब बंटवारा हुआ, उन बंटवारे के समय लिया गया निर्णय। आज की स्थिति में परिवर्तन है। और मैं कहना चाहता हूँ भारतीय जनता पार्टी के लोगों को कि देश की आज़ादी में संघ परिवार का और भारतीय जनता पार्टी का कभी कोई योगदान नहीं रहा। उस समय उन परिस्थितियों को समझने का भी कभी जो है इन्होंने प्रयास नहीं किया। ऐसा लगता है कि 2014 में ही ये देश आज़ाद हुआ और जो इस देश के अंदर जो कुछ हुआ है इन पाँच छः वर्षों में हुआ है। इसलिए जो भाजपा के लोग अनर्गल बयानबाजी करते हैं उन्हें जो है इतिहास भी पढ़ना चाहिए और इतिहास पढ़ने के साथ साथ जो उस समय की तात्कालिक परिस्थितियाँ थी उन परिस्थितियों का भी भान होना चाहिए। और अगर इसका भान अगर होगा भारतीय जनता पार्टी के लोगों को तो कभी इस तरह की बयानबाजी नहीं करेंगे।
सर देखा जाए तो हाल ही में मनोहर लाल खट्टर ने भी जो है बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि कश्मीर से भौवे जो है वो लेकर आए, के बाद में उन्होंने बयान पे जो है अपना अलग बयान एक और दिया कि कश्मीर की जो लड़कियां हैं वो हमारी बेटियां हैं। आपको लगता है कि कश्मीर को लेकर एक अलग ही परसेप्शन जो है अब बनते हुए सामने नजर आ रहा है? वहीं राहुल गांधी की भी मैं बात करूँ तो वो भी चिंता जताते हुए नजर आ रहे हैं।
नहीं, देखिए, स्वाभाविक बात है, एक प्रदेश के मुख्यमंत्री जी जो बयान देते हैं उनसे ऐसी अपेक्षाएं नहीं की जाती है। आ, लेकिन उन्होंने बयान दिया और बयान के बाद जो है वो अपने बयान से पीछे भी हटे हैं। देखिए, कश्मीर हिंदुस्तान का एक अभिन्न अंग है और कश्मीर के लोग जो है इस देश के लोग हैं, तो इस तरीके की बयानबाजी करके जो खाई है उसको बढ़ाना नहीं चाहिए, बल्कि जो जिम्मेदार लोग हैं और ख़ास तौर से जो सत्ता में बैठे हुए लोग हैं उनकी जिम्मेदारी बनती है कि वो खाई को पाटने का काम करें। लेकिन हालात आपके सामने, परिस्थितियाँ आपके सामने, जिस तरीके से खाई को और चौड़ा करने का काम किया जा रहा है, मैं समझता हूँ वो राष्ट्रहित में नहीं है।
शुक्रिया सर R9 TV से खास बात करने के लिए। कैमरा पर्सन रागिब के साथ मैं भावना, R9 TV Delhi.